नमश्कार दोस्तों अयुद्या में भारी विकास के बाद लूट जारी है चोरों ने भगवान राम को भी नई बख्षा है जिस अयुद्या में राम मंदिर के लिए इतनी राजनीती हुई इतना संघर्स किया गया इतने दावे किये गए सब के सब कुछी दिनों में धराशा ही हो गए अब ख़बर आई है कि आयुद्या में राम लला के मंदिर के ओर जाने वाले राम पत और भक्ती पत पर लगाई गई पचास लाख रुपए से जादा की कीमत की 3800 बैंबू लाइट और 36 गोबो प्रोजेक्टर लाइट चोरों ने चुरा ली हैं दोस्तों सबसे बड़ी बात ये है कि ये चोरी अयुद्या के सबसे महत्तोपूर और सुरक्षित माने जाने वाले जगे पर हुई है और पुलिस बलसाइद किसी को भी इस बात की भनक तक नहीं लगी शायद इसे ही घोर कल्युक कहा जाएगा क्योंकि अयुद्या में राम मंदिर तो बन अयुद्या धाम भी सजा दिया गया लेकिन बीजेपी ना तो ब्रश्टा चार रोक पाई और नहीं चोरो पर लगाम लगा पाई एक तरफ राम मंदिर बनने के कुछ ही दिन बाद मंदिर के गर्वग्री में पानी टपकने लगता है तो अब 50 लाख की लाइटे सब के सामन इसे सडक के बीच से चोरी हो जाती हैं दोस्तों इस चोरी पर अयुद्या के विकास पर अखलेश यादों ने भी सरकार को खूब घेरा है अखलेश यादों ने ट्वीट कर कहा कि उत्तर प्रदेश अयुद्या में चोरों ने की कानून वेवस्था की बत्ती गुल इसलिए जनता तो पहले ही कह रही थी बिना बिजली के खड़ा है खंबा भाजपा सरकार मतलब अंधेर नगरी सब तरफ अंधकार अयुद्या कहे आज का नहीं चाहिए भाजपा दोस्तों अखलेश यादों ने अयुद्या के रोड लाइट जिसकी चोरी हुई है उसको विडियो अगर उन्होंने बीजेपी सरकार पर कानून विवस्था पर सवाल उठाए अखलेश यादों ने अयुद्या में बीजेपी की करारी हार पर अपनी बातों से नमक छड़का है और कह रहे हैं कि अब अयुद्या के लोग बीजेपी को नहीं चाह रहे हैं खेर दोस्तों अग पुलिस को दी गई शिकायत के अनुसार खा गया है कि रामपत पर 6400 बैंबू लाइट और भक्ति पत पर 96 गोबो प्रजेक्टर लाइट लगाई गई थी 19 मार्च तक सभी लाइटे लग चुकी थी लेकिन 9 माई को निरिक्षड के बाद पता चला कि कुछ लाइटे गायब जाच में मालुम हुआ कि करीब 3800 बैंबू लाइट और 36 गोबो प्रजेक्टर लाइट चोरों ने चुरा ली हैं यानि राम मंदिर उधगाटन के तीन महीने में ही चोरी भी हो गई लेकिन दर्ज शिकायत के अनुसार ये स्विकार किया गया कि फर्म को इस चोरी की जानका हारी का ये आलम है कि लोग अब भगवान के द्वार में भी चोरी करने से बाज नहीं आ रहे हैं सबसे बड़ी बात यह है कि आखिर प्रशाशन इतनी लापरवाह क्यों है क्या कहीं पर भी CCTV कैमरे नहीं लगे इतनी बड़ी चोरी हो गई पुलिस को आखिर कैसे नहीं पता करने का दावा कर रहे थे लेकिन क्या इमारते खड़ी कर देना मंदिर और एरपोर्ट बनवा देना काफी होगा अगर कानून बेवस्ता ही ठीक नहीं है तो यह सब वेकार ही है वैसे आपको क्या लगता है अपनी राह हमें नीचे कमेंट सेक्शन में लिख कर बताएगा आ मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार